C.I.E.T. N.C.E.R.T. द्वारा प्रस्तुत है कक्षा 6 की गनित की पाठ्य पुस्तक का ध्वनी पाठ अध्याई 4 आधार भूत ज्यामितिय अवधारनाई प्रिश्ट अस्सी प्रश्नावली 4. लवेक 1. सनलग्न आक्रिती का प्रयोग करके निम्न के नाम लिखिये A. पांच बिन्दू B. एक रेखा C. चार किरणे D. पांच रेखा खंड 2. सनलग्न आक्रिती में दी हुई रेखा के सभी संभव प्रकारों के नाम लिखिये आप इन शार बिन्दूों में से किसी भी बिन्दू का प्रयोग कर सकते हैं 3. सनलग्न आक्रिती को देख कर नाम लिखिये A. रेखाएं जिसमें बिन्दू E सम्मिलित है B. A से होकर जाने वाली रेखा C. वो रेखा जिस पर O स्थित है D. प्रति छेदी रेखाओं के दो युग्म 4. निम्न लिखित से होकर कितनी रेखाएं खीची जा सकती हैं A. एक बिन्दू B. दो बिन्दू प्रिष्ठ 81 5. निम्न लिखित स्थितियों में से प्रत्येक के लिए एक रफ आक्रिती बनाईए और उचित रूप से उसे नामांकित कीजिए A. बिन्दू P रेखा खंड AB पर स्थित है B. रेखाएं XY और PQ बिन्दू M पर प्रतिछेद करती है C. रेखा L पर E और F स्थित हैं परन्तु D स्थित नहीं है D. रेखा OP और रेखा OQ बिन्दू O पर मिलती है 6. रेखा MN की सनलगन आक्रिती को देखिए इस आक्रिती के संदर्भ में बताइए कि निम्नलिखित कथन सत्य हैं या असत्य A. Q, M, O, N और P रेखा MN पर स्थित बिन्दू है B. M, O और N रेखा खंड MN पर स्थित बिन्दू है C. M और N रेखा खंड MN के अंत बिन्दू है D. O और N रेखा खंड OP के अंत बिन्दू है E. M रेखा खंड QO के दोनों अंत बिन्दूों में से एक बिन्दू है F. M किरण OP पर एक बिन्दू है G. किरण OP किरण QP से भिन्दू है H. किरण OP वही है जो किरण OM है I. किरण OM किरण OP के विपरीत यानि opposite नहीं है J. O किरण OP का प्रारंभिक बिन्दू नहीं है K. N किरण NP और किरण NM का प्रारंभिक बिन्दू है 4.8. वक्र क्या आपने कभी कागस पर पैंसिल से तेड़ी मिढ़ी रेखाईं कीची है ऐसा करने पर जो आकरितियां प्राप्त होती है वे वक्र यानि कर्व्स कहलाते है इन में से कुछ आकरितियों यानि ड्रॉइंग को आप खागस पर बिना पैंसिल उठाए और रूलर का प्रयोग किये बना सकते है ये सभी आकरितियां वक्र हैं आकरिती चार दशमला वेकशून्य देखिए आम भाशा में वक्र का अर्थ होता है सीधा नहीं गणित में वक्र सीधी भी हो सकती है जैसा के उपर आकरिती चार दशमला वेकशून्य चार में दर्शाया गया है ध्यान दीजिये के आकरिती चार दशमला वेकशून्य में वक्र तीन और साथ स्वयम अपने को काट रही हैं, जबके एक, दो, पाँच और छै में वक्र स्वयम को नहीं काटते हैं. यदि कोई वक्र स्वयम को न काटे, तो वह सरल वक्र, यानि Simple Curved कहलाती है. प्रिष्ट 82 यहां आकरिती 4.1 शुन्य दी गई है. पाँच सरल वक्र बनाएए और पाँच वक्र बनाएए जो सरल नहूं. अब इन्हें देखें. आकरिती 4.1 एक. सनलग्न आकरिती यानि आकरिती 4.1 में दी हुई दोनों वक्रों में क्या अंतर है? पहली, अर्थात आकरिती 4.1 एक एक वक्र एक खुली यानि Open Curve है. और दूसरी, अर्थात आकरिती 4.1 एक दो वक्र एक बंद वक्र यानि Closed Curve है. क्या आप आकरिती 4.1, 2, 5 और 6 में बंद वक्र और खुली वक्र बता सकते हैं? एक आकरिती में स्थितियां. एक टेनिस कोट में कोट रेखा उसे तीन भागों में बाटती है. ये भाग हैं रेखा के एक और, रेखा पर और रेखा के दूसरी और. आप एक और से दूसरी औ और बिना रेखा को पार किये नहीं जा सकते हैं. आपके घर की परिसीमा यानि बाउंडरी घर को सडक से अलग करती है. आप परिसर के अंदर बाड़े की परिसीमा और परिसर के बाहर की बात करते हैं. इसी प्रकार एक बंद वक्र से संबंधित तीन भाग होते हैं, जो एक दूसरे से प्रिथक, यानि अलग-अलग होते हैं. एक, वक्र का अभ्यंतर, यानि interior, अंदर का भाग. दो, वक्र की परिसीमा, यानि boundary, वक्र पर. तीन, वक्र का बहिर भाग, यानि exterior, बाहर का भाग. प्रिष्ट 83 सम्मुख आकरिती 4.1-2 में, A, वक्र के अभ्यंतर में है, C, उसके बहिर भाग में है, और B, स्वयम वक्र की परिसीमा पर स्थित है. वक्र के अभ्यंतर और उसकी परिसीमा को मिला कर, उस वक्र का ख्षेत्र, यानि region, कहा जाता है. जो आपने बंद वक्र खींचा है, उसमें तीन क्षेत्रों को दर्शाया गया है. 4.9 बहु भुज नीचे दी हुई आकरितियों, 4.1-3, 1, 2, 3, 4 और 5 को देखिए. आप इनके बारे में क्या कह सकते हैं? क्या ये बंद आकरितियां, यानि वक्र हैं? ये एक दूसरे से किस प्रकार भिन हैं? आकरिती 4.3, 1, 2, 3 और 4 में कुछ विशेश्टा है. यह केवल रेखा खंडों से ही बनी हैं. ऐसी आकरितियां बहु भुज यानि पॉलिगन्स कहलाती हैं. अथह एक आकरिती बहु भुज होती है जब वह एक सरल बंद आकरिती हो और केवल रेखा खंडों से ही बनी हो. दस अलग-अलग आकरितियों वाले बहु भुज बनाईए. इन्हें कीजिए. निम्न की सहायता से एक बहु भुज बनाने का प्रयत्न कीजिए. एक माचिस की पाँच तीलियां, दो माचिस की चार तीलियां, तीन माचिस की तीलियां, चार माचिस की दो तीलियां. उपरोक्त में से किस स्थिती में यह संभव नहीं हुआ? क्यों? भुजाएं, शीर्ष और विकर्ण सनलगन आकरिती 4.1.4 को देखिए इसको बहु भुज कहने के लिए कुछ कारण दीजिए एक बहु भुज को बनाने वाले रेखाखंड उसकी भुजाएं यानि साइड्स कहलाती है बहु भुज A, B, C, D, E की भुजाओं के नाम क्या है ध्यान दीजिए के कोनों यानि कॉर्नर्ज को किस क्रम में लेकर बहु भुज का नाम लिखा गया है इसकी भुजाएं रेखाखंड A, B, B, C, C, D, D, E और E, A है दो भुजाएं जहां मिलती हैं उस बिन्दु को बहु भुज का शीर्ष यानि वर्टेक्स कहते हैं प्रिष्ट 84 भुजाएं A, E और E, D बिन्दु E पर मिलती हैं इसलिए E बहु भुज A, B, C, D, E का एक शीर्ष है B और C के अन्य दो शीर्ष है क्या आप इन बिन्दुओं पर मिलने वाली भुजाओं के नाम लिख सकते हैं क्या आप परोक्त बहु भुज A, B, C, D, E के अन्य शीर्षों के नाम लिख सकते हैं कोई भी दो भुजाएं जिनमें एक उभ्यनिष्ठ अंत बिन्दु यानि कॉमन एंड पॉइंट हो बहु भुज की आसन भुजाएं यानि अर्जिसंट साइड्स कहलाती हैं क्या A, B और B, C आसन भुजाएं हैं A, E और D, C के बारे में आप क्या कह सकते हैं बहु भुज की एक ही भुजा के अन्त बिन्दु आसन शीर्ष यानि Arjacent Vertices कहलाती हैं शीर्ष E और D आसन शीर्ष हैं जबके शीर्ष A और D आसन शीर्ष नहीं हैं क्या आप बता सकते हैं की क्यूं उन शीर्षों को लीजिये जो आसन नहीं हैं ऐसे शीर्षों को मिलाने से बने रेखाखंड बहुभुज के विकर्ण यानि डायगनल्स कहलाते हैं। सनलगन आकरिती में रेखाखंड AC, AD, BD, BE और CE बहुभुज के विकर्ण हैं। क्या रेखाखंड BC एक विकर्ण है, क्यों या क्यों नहीं। क्या आप आसन शीर्षों को जोड़ कर विकर्ण प्राप्ट कर सकते हैं। आकरिती ABCDE, आकरिती 4.5 के सभी भुजाओं, आसन भुजाओं और आसन शीर्षों के नाम लिखिए। एक बहु भुज A, B, C, D, E, F, G, H बनाईए और उसकी सभी भुजाओं, आसन भुजाओं तथा शीर्षों सहित विकर्णों के नाम लिखिए। प्रशनावली 4.2 एक नीचे दी हुई वक्रों को एक खुली या दो बंद वक्रों के रूप में वर्गी कृत कीजिए। प्रिष्ट 85 दो निम्न को स्पष्ठ करने के लिए रफाकृतियां बनाईए। A. खुला वक्र B. बंद वक्र 3. कोई भी बहु भुज कीचिए और उसके अभ्यंतर को छायांकित यानी शेड कीजिए। 4. सनलग्न आकृति को देखकर निम्न प्रशनों के उत्तर दीजिए। A. क्या यह एक वक्र है? B. क्या यह बंद है? 5. रफ आकृतियां बनाकर यदी संभव हो तो निम्न को स्पष्ट कीजिए। A. एक बंद वक्र जो बहु भुज नहीं है? B. केवल रेखा खंडों से बनी हुई खुली वक्र? C. दो भुजाओं वाला एक बहु भुज। 4. एक शून्य कोन जब कोने यानि कॉर्नर बनते हैं तो कोन यानि एंगल्स भी बनते हैं। यहां एक आकृति 4. एक चैदी है जहां एक बक्स यानि बॉक्स का उपरी सिराख कबजा लगे एक दरवाजे की तरहा है। बक्स के किनारे यानि एज एडी और दरवाजे के किनारे एपी की दो किर्णों एडी और एपी के रूप में कलपना की जा सकती है। इन दोनों किर्णों में एक उभय निष्ठ अंत बिंदू या प्रारंभिक बिंदू ए है। यह कहा जाता है कि ये दो किरणे एक कोन बना रही हैं। उभई निष्ठ प्रारंभिक बिंदु वाली दो किरणों से एक कोन बनता है। कोन को बनाने वाली दोनों किरणे उसकी भुजाएं यानी आम्स या साइड्स कहलाती हैं। उभै निष्ठ प्रारंभिक बिंदु कोन का शीर्ष यानि वर्टेक्स कहला था है। सनलगन आकरिती में किरण O-P और O-Q से बने एक कोन को दर्शाया गया है। कोन को दर्शाने के लिए शीर्ष पर एक छोटे वक्र का प्रयोग किया गया है। O इस कोन का शीर्ष है। इस कोन की भुजाईं क्या हैं? क्या ये किरणे O-P और O-Q नहीं हैं? इस कोन को हम किस प्रकार नामांकित कर सकते हैं? इसे हम केवल यह कह सकते हैं कि यह O पर एक कोन है और अधिक विशिष्टता के लिए हम कोन की दोनों भुजाओं पर एक-एक लेकर और उसके शीर्ष को लेकर कोन का नाम लिख सकते हैं। प्रिष्ठ 86 इस प्रकार इस कोन को कोन P-O-Q नाम देना एक अच्छा तरीका है। हम इसे कोन P-O-Q से व्यक्त करते हैं। सोचिए, चर्चा कीजिए और लिखिए। सनलगन आकरिती 4.1.8 को देखिए। इस कोन का क्या नाम है? क्या हम इसे कोन P कह सकते हैं? परन्तु किस कोन को कोन P कहेंगे? कोन P से हमारा क्या तातपर यह है? क्या एक कोन को केवल उसके शीर्ष द्वारा नामांकित करना यहां सहायक होगा? क्यों नहीं? कोन P का अर्थ यहां कोन APB या कोन CPB या कोन APC हो सकता है? इसलिए यहां और अधिक सूचना की आवशकता है. ध्यान दीजिए कि कोन को लिखते समय उसके शीर्ष के अक्षर को सदैव बीच में लिखा जाता है. इनहें कीजिए. कोई कोन मान लीजिए कोन ABC लीजिए. किरण BA को परिसीमा लेकर उस भाग को चायांकित कीजिए जिस ओर किरण BC स्थित है. अब किरण BC को परिसीमा लेकर उस भाग को दूसरे रंग से चायांकित कीजिए जिस ओर किरण BA स्थित है. दोनों प्रकार के चायांकित भागों में उभाय निष्ठ भाग कोन ABC का अभ्यंतर है. आकरिती 4.1.9 ध्यान दें के अभ्यंतर एक सीमित क्षित्र नहीं है. यह अनिश्चित रूप से विस्त्रित है क्योंकि कोन की दोनों भुजाएं अनिश्चित रूप से अपनी अपनी एक ओर विस्त्रित है. प्रिष्ठ 87 सनलगन आकरिती 4.2 में X कोन के अभ्यंतर में स्थित है. Z कोन के अभ्यंतर में स्थित नहीं है. यह कोण के बहिर भाग में स्थित है, बिन्दु S स्वयम कोण PQR पर स्थित है, अतहा कोण से संबंधित भी तीन क्षेत्र होते हैं. प्रशनावली 4.3 1. नीचे दी आकृती में कोणों के नाम लिखिये 2. सनलग्न आकृती में वे बिन्दु लिखिये जो a. कोण DOE के अभ्यंतर में स्थित है, b. कोण EOF के बहिर भाग में स्थित है, c. कोण EOF पर स्थित है, 3. दो कृणों की रफ आकृतियां खीचिये जिससे a. उनमें एक बिन्दु उभ्यंश्थ हो, b. उनमें दो बिन्दु उभ्यंश्थ हो, c. उनमें तीन बिन्दु उभ्यंश्थ हो, d. उनमें चार बिन्दु उभ्यंश्थ हो, e. उनमें एक किरण उभ्यंश्थ हो. अभी आप सुन रहे थे कक्षा 6 की गनित की ध्वनी पाठ्य पुस्तक वाचन स्वर गौरव मार्वा निर्मान सहयोग सौम्या मलिक निर्मान विमलेश चौधरी तथा प्रस्तुती CIET NCERT नई दिल्ली भारत